हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। आज एक South Indian डिश बनाते हैं। तो ये RAVA idli हमने बनाई है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं। आप इसी मेजरमेंट से बनाइए और सारी चीज़ें इसी तरह से डालिए तो आप देखिए आपकी idli बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। यहाँ पर हमने तीन टेबल स्पून सरसों ऑयल डाला है। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं और उसमें एक छोटा चम्मच हमने राई डाली है। थोड़ा सा राई तड़क जाएगी तो इसमें हम कटा हुआ लहसुन डालेंगे। ये तीन से चार कलियाँ लहसुन की थी, इसको महीन काट लिया है। थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें हम अदरक ऐड करते हैं। तो ये हमने बारीक काट ली थी। बारीक कटे हुए तीन हरे मिर्च हैं, ये भी ऐड कर देते हैं। और अब इन सब चीज़ों को हम दो से तीन मिनट तक तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल में फ्लेवर आ जाएगा तो हम इसमें दूसरे मसाले डालेंगे। अब इसमें चने की दाल ऐड कर देते हैं। तो ये एक टेबल स्पून है और इसको भी हम थोड़ी देर तक फ्राई कर लेंगे। तो ये भी अच्छे से फ्राई हो गई है। दस से बारह इसमें करी लीव्स ऐड कर देंगे। इनका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो इसको भी फ्राई कर लेते हैं। बहुत जल्दी ये फ्राई हो जाती है। तो देखिए ये हमारा मसाला तैयार हो गया है तड़के का। अब इसमें हम सूजी ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने हाफ़ के जी सूजी यूज़ करी है और इसको हम एक बार में नहीं बनाएंगे, दो बार में बना सकते हैं। जितना आपको ज़रूरत हो उतनी बना लें। इसका प्रीमिक्स बना के आप रख दें और ये दो महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो इसको हमें भूनना है। ऊपर नीचे से अच्छे से चम्मच चलाते हुए इसको हम मिक्स करेंगे। सूजी को हम बस दो से तीन मिनट तक भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे और ये थोड़ी सी फूल जाएगी। तो इसको हम गैस बंद कर देंगे। इस स्टेज पे आप सूजी को ठंडा करके और एयर टाइट कंटेनर में आराम से रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। तो इसको अब हम ठंडा कर लेते हैं। अब idli बनाने का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कप और आधा कप, डेढ़ कप सूजी ले ली है। इसमें हम एक कप दही ऐड करेंगे। ये दही खट्टा नहीं है ज़्यादा, अगर ज़्यादा खट्टा है तो आप कम लीजिएगा। पहले दही में अच्छी तरह से सूजी को हम मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा बैटर बना लेंगे। तो इसका बैटर बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधा कप पानी यूज़ किया है और थोड़ा थोड़ा मिला करके इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए सूजी में अच्छे से हमने पानी मिक्स करके इसको एक बैटर बना लिया गाढ़ा सा। अब इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं। तो हमने एक टीस्पून नमक इसमें डाल दिया है और इसको भी मिक्स कर लेंगे।
इस बैटर को हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट देंगे, जिससे सूजी अच्छी तरह से फूल जाएगी। तो अब हम इसको ढक के एक साइड रख देंगे, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इस बीच में हम चलिए चटनी बना लेते हैं। तो नारियल और पुदीने की चटनी है ये। पुदीने से इसका बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है। तो सबसे पहले हमने यह नारियल भिगो के रखा हुआ था, ये सूखा नारियल है। इसको हम डाल लेते हैं जार में। दस से बारह पुदीने की पत्तियाँ ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें हम धनिया ऐड कर देते हैं। तीन से चार कलियाँ लहसुन की डालेंगे और चार हरे मिर्च हमने इसमें ऐड किए हैं। तो हरे मिर्च हम काट के डाल देते हैं, एक के दो कर देंगे, जिससे आसानी से पिस सकें। चार से पाँच टेबल स्पून इसमें भुने चने ऐड कर देते हैं। तो ये ज़रूर डालिएगा, इससे बाइंडिंग अच्छी आ जाती है चटनी में। एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें हम ज़ीरा डाल देते हैं। इसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो अब पानी ऐड कर देते हैं और इसको हम पीस लेते हैं। तो idli के साथ खाने के लिए ये नारियल और पुदीने की बेहतरीन चटनी पिस गई है और ये बहुत ही tasty और बहुत ही लाजवाब होती है। तो इसको आप एक बार बनाइएगा ज़रूर। इसमें हम तड़का लगाएंगे अब। तो इसमें हम तेल में राई डालेंगे और करी पत्ता और लाल मिर्च डाल के इसका तड़का लगाते हैं। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो इसको हम चटनी पे डाल देते हैं। बहुत अच्छी खुशबू हो जाती है इससे। इस चटनी का टेस्ट डबल हो जाता है। तो ये चटनी तैयार हो गई है। देखिए, देखने में कितनी अच्छी लग रही है। इतनी खाने में भी मज़ेदार होगी। तो हम देख लेते हैं सूजी को। पंद्रह मिनट हो गए हैं तो देखिए सूजी काफ़ी थिक हो गई है और फूलने की वजह से इसमें काफ़ी पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें हमें पानी और मिलाना है। तो ये हाफ़ कप पानी है, इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे। जितनी हमें ज़रूरत होगी उतना ही मिलाएंगे। तो इसको मिक्स कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे दो बार में पानी डाला है और आधा कप पानी पूरा लग गया है इसमें। तो अब ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। बस इतना ही गाढ़ा काफ़ी है, इससे पतला नहीं करेंगे। अब यहाँ पर हमने इनो का यूज़ किया है। तो ये एक पैकेट इनो है, ये एक टेबल स्पून होता है। अगर इनो नहीं है आपके पास तो आप बेकिंग पाउडर डाल दें एक टेबल स्पून, और अगर बेकिंग पाउडर नहीं है आप बेकिंग सोडा का यूज़ कर सकते हैं, मगर वो आपको हाफ़ टेबल स्पून डालना होगा, वरना कड़वा हो जाएगा सारा आपका बैटर। इस पर थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे एक्टिवेट हो जाए। इसके बाद अच्छी तरह से इसको हम मिक्स करेंगे। बीट नहीं करना है हमको, सिर्फ अच्छे हल्के हाथों से इसको मिक्स कर देते हैं।
तो देखिए हमने इसको अच्छी तरह से सब तरफ़ से मिक्स कर लिया है और अब इसको हम स्टीम करेंगे। तो एक कंटेनर में हमने अच्छे से ग्रीस, ग्रीसिंग कर दी है, घी लगा दिया सब तरफ़ से। और इसके बाद इसको हम सारा बैटर इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो इस तरह से हमने सारा बैटर इसमें डाल दिया है और इसको अब हम स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए पानी पहले ही से बॉयल करने को रख दिया था कुकर में तो इसमें हम केयरफुली इसको रख देते हैं। गैस की फ्लेम हम मीडियम टू हाई रखेंगे और पंद्रह मिनट तक इसको हम इसी पे कुक कर लेंगे कवर करके। तो मीडियम फ्लेम पे कुक होते हुए इसको फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। चेक कर लेते हैं अब। तो देखिए नाइफ़ डाल के हम इसको देखते हैं। थोड़ा सा नाइफ़ पे लग, लग के आ रहा है, इसका मतलब थोड़ी सी अभी इसमें कसर है। तो इसको हम दोबारा से कवर कर देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए। तो ट्वेंटी फाइव मिनट्स हो गए, अब देख लेते हैं इसको हम। तो ये बहुत अच्छे से कुक हो गया है। फिर से चेक कर लेते हैं तो ये परफेक्टली कुक है अब। तो अब इस तरह से इसको हम बाहर निकाल लेंगे। सब तरफ़ से किनारे इसके अच्छे से छुड़ा लेंगे और उसके बाद इसको हम पलट लेंगे। तो ये बहुत आसानी से बाहर निकल आएगा और इसके बाद इसके हम पीसेस काट लेते हैं। जिस तरह के चाहिए पीसेस काट लें उसके। हमने थोड़े लंबे काटे हैं, देखने में अच्छे लगते हैं इसलिए। और आप चाहें तो इसको स्क्वायर शेप में भी काट सकते हैं। तो देखा आपने कितनी आसानी से और कितने कम टाइम में ये RAVA idli और चटनी तैयार हो जाती है। तो इसको आप breakfast में भी दे सकते हैं और शाम के नाश्ते में भी। तो आपको वीडियो कैसी लग रही है और कैसे ज़रूर बताइएगा हमको। और आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा। जो नए देखने वाले हैं वो ज़रूर Subscribe करें। तो देखिए कितनी soft और अंदर से जालीदार बनी है। सूजी को पहले भून लिया था, इस वजह से ये ज़्यादा soft और ज़्यादा tasty बनती है। तो आप इस तरह से इसको ज़रूर बनाइए। और वीडियो पसंद आ रही हो तो Like करिए और फ्रेंड्स में और फैमिली में शेयर करिए। तो मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें।